हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ Prawns Koliwada की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। Prawns Koliwada बहुत ही जल्दी बन जाता है और इसके लिए आपको बहुत कम टाइम लगता है। अगर आप इसको एक बार मैरिनेट कर देते हो उसके बाद आपको काफ़ी टाइम नहीं लगता है इसे बनाने के लिए। तो चलिए हम इस रेसिपी को देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने 300 ग्राम्स प्रॉन्स ले लिए हैं, 300 टू 350 ग्राम। एक्चुअली ये 500 ग्राम था, लेकिन इसे वॉश करने के बाद, इसे पूरी तरह से अच्छी तरह से क्लीन करने के बाद ये इतना हो जाता है। और इसे अच्छी तरह से मैंने क्लीन कर लिया है, आप देख सकते हो। यहाँ पर मैंने 1 टेबलस्पून लेमन जूस लिया है। हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर, साथ ही में हम इसमें काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे, गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे, रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे और साथ ही में चाट मसाला भी ऐड कर देंगे। चाट मसाले से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। साथ ही में मैंने Kashmiri red chilli powder add किया है, थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर लिया है और ये भुने हुए चने का पाउडर है तो ये भी हम ऐड कर देंगे। साथ ही में मैं थोड़ा सा इसमें चावल का आटा भी मिक्स कर रही हूँ, इससे बहुत ज़्यादा आपके जो कोलीवाड़ा है वो अच्छे से बनेंगे और क्रिस्पी भी बनेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे 2 टेबल स्पून के करीब और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, तो ये रेडी हो गया है अभी, लेकिन हम ये पूरी तरह से रेडी नहीं है, हम हाफ़ एन आवर के लिए इसे रख देंगे। हाफ़ एन आवर के बाद हम इसे डीप फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ऑयल ले लिया है, मैंने बहुत ज़्यादा ऑयल भी नहीं लिया है, आप इसे कम ऑयल में भी फ्राई कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने एक पैन में ऑयल ले लिया है और हम इसमें एक एक हमारे जो प्रॉन्स है उसको इसमें ऐड कर देंगे और इसमें अच्छा सा एक ब्राउन कलर, गोल्डन कलर आने तक इसे फ्राई करेंगे। ये बहुत ही आसान सी रेसिपी है, बहुत कम टाइम में बन जाती है, लेकिन जितनी आसान है उतनी ही टेस्टी भी है। तो आप अगर इस तरह से बनाओगे तो आपको बहुत पसंद आएगी और बहुत इजी भी है, बहुत कम टाइम में बन जाती है। अगर आपके घर पे कोई भी गेस्ट वगैरह आने वाले हैं तो आप इसे बना सकते हो, बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस होती है। ये देखिए, तो इसे मैंने दोनों साइड से 3 से 4 मिनट के लिए एक साइड मैंने पकाया था, इसे कुक कर लिया है और अभी मैंने इसे निकाल दिया है। ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी भी बना था और बहुत क्रिस्पी इसलिए बना था क्योंकि मैंने इसमें राइस फ्लावर ऐड किया था। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप इसमें कॉर्नफ्लावर भी ऐड कर सकते हो। जो रिमेनिंग बच गए हैं उसे भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे ऑयल में और निकाल देंगे। तो ये हमारा क्रिस्पी Prawns Koliwada रेडी हो गया है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो।
वीडियो देखने के लिए थैंक यू. अल्लाह हाफिज़।